Anil Ambani की कंपनी रिलायंस पावर फिर मुनाफे से घाटे में आई। कंपनी का घाटा घटकर इतना हुआ। Anil Ambani की अगुवाई वाली कंपनी की कुल आयु चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में घटकर एक हजार नौ सौ अट्ठावन दशमलव सात दो करोड़ रही, जो एक साल पहले इसी तिमाही में दो हजार एक सौ चौवालीस दशमलव नौ सात करोड़ थी। Anil Ambani की अगुवाई वाली कंपनी रिलायंस पावर फिर फायदे से घाटे में आ गई। कंपनी की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक कम आय और अधिक खर्च के कारण जून तिमाही में उसका शुद्ध घाटा बढ़कर दो सौ छियानवे दशमलव तीन एक करोड़ रुपए हो गया। कंपनी ने शेयर बाजार को दी सूचना में कहा कि एक साल पहले इसी तिमाही के दौरान उसे एक सौ साठ दशमलव सात नौ करोड़ रुपए का शुद्ध घाटा हुआ था। आपको बता दें कि रिलायंस पावर का शुद्ध लाभ मार्च 2023 को समाप्त तिमाही में तीन सौ इक्कीस दशमलव सात नौ करोड़ रुपए रहा था। इस तरह कंपनी एक बार फिर मुनाफे से घाटे में आ गई। कुल आय में भी आई गिरावट। Anil Ambani की अगुवाई वाली कंपनी की कुल आय चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में घटकर एक हजार नौ सौ अट्ठावन दशमलव सात दो करोड़ रुपए रही, जो एक साल पहले इसी तिमाही में दो हजार एक सौ चौवालीस दशमलव नौ सात करोड़ रुपए थी। अप्रैल जून अवधि में इसका खर्च बढ़कर दो हजार एक सौ बयासी दशमलव छह नौ करोड़ रुपए हो गया, जो एक साल पहले इस अवधि में दो हजार एक सौ पैंतालीस दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए था। पहले एक महीने में शेयर में तेजी। कंपनी के शेयर में पिछले एक महीने में अच्छी तेजी दर्ज की गई है। शेयर बाजार के आंकड़ों पर नजर डालें तो शेयर पंद्रह रुपए से अठारह रुपए पर पहुंच गया है। इस तरह निवेशकों को रिलायंस पावर के शेयर ने बीस फीसदी का रिटर्न दिया है। अब खराब रिजल्ट से शेयर में गिरावट आने की आशंका है। वैसे भी हाल के दिनों में पावर कंपनियों के शेयरों में जबरदस्त तेजी देखने में मिली है।